हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम चित्रकला का संपूर्ण पेपर को यहाँ पे आप सभी को बताने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें, जिससे चित्रकला में किस प्रकार के प्रश्न 2024 के बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं वो आपको स्पष्ट रूप से समझ में आ जाए। देखिए फ्रेंड्स, ये चित्रकला के एक वायरल पेपर है। इस प्रश्न पत्र को आप एक दो बार हल करके ही जरूर जाएं कि जो प्रश्न इसमें दिया गया है यही प्रश्न आपके 2024 के बोर्ड के एग्जाम में आने वाले हैं। देखिए फ्रेंड्स, जब भी आपको चित्रकला का पेपर मिलेगा तो आपका पूर्णांक जो रहेगा 70 नंबर का पूर्णांक रहेगा, ठीक है। आपको जो समय मिलेगा 3 घंटा 15 मिनट का समय प्रश्न पत्र को हल करने के लिए मिलेगा। फ्रेंड्स देखिए, आप चित्रकला का जब भी पेपर आपको मिले तो उसके सामान्य निर्देश को आप जरूर पढ़ें। देखिए, आपका सामान्य निर्देश आपका क्या है कि आपका पहला निर्देश है कि प्रारंभ के जो 15 मिनट परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धार-, निर्धारित है। देखिए फ्रेंड्स, जो आपको 3 घंटा 15 मिनट का समय मिलता है उसमें से आपका 15 मिनट क्या होगा फ्रेंड्स कि आपको प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए दिया जाएगा, जिसमें से आप ध्यानपूर्वक प्रश्न पत्र को पढ़िएगा, ठीक है। देखिए सेकेंड नंबर का है कि मुख्य पृष्ठ का प्रत्येक उत्तर पत्र ड्राइंग शीट के ऊपर दाहिने कोने पर अनु-, अपना अनुक्रमांक अंकों तथा शब्दों में साफ-साफ लिखिए तथा प्रत्येक तथा केंद्र व्यवस्थापक अपने हस्ताक्षर युक्त मुहर प्रत्येक उत्तर पत्र ड्राइंग शीट पर लगाएं और उन पर कक्ष निरीक्षक के भी हस्ताक्षर होने चाहिए। देखिए फ्रेंड्स, आपको इसी प्रकार का एक पेज मिलेगा, उस पर क्या करना है, दाहिने साइड में आपको अनुक्रमांक लिखना है, इस तरह घेर के अनुक्रमांक अपना लिख देना है, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, प्रश्न पत्र जो होगा क, ख और ग तीन खंडों में विभक्त होगा। सभी खंडों का हल करना आपको तीनों खंड, जैसे क हो गया, ख हो गया, गया, तीनों खंडों का आपको हल करना अनिवार्य है। चलिए पहले खंड क को देखते हैं फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका खंड क है। खंड क को ध्यानपूर्वक देखिए फ्रेंड्स, जितने भी निर्देश होगा उसको ध्यानपूर्वक पढ़िएगा, ठीक है। देखिए आपका खंड क है, इसको आप ध्यान से पढ़िए। देखिए क्या है, इस खंड में आलेखन कला अथवा प्राविधिक कला के प्रत्येक 20 बहुविकल्पी प्रश्न हैं, जिनमें से किसी एक के 20 बहुविकल्पी प्रश्न के उत्तर ओ एम आर सीट पर देना है। फ्रेंड्स आप ध्यान दीजिएगा कि इसमें दो रहेगा ना, यानी आलेखन कला के 20 प्रश्न रहेंगे, इसके अलावा प्राविधिक कला के 20 नंबर के क्वेश्चन रहेंगे, ठीक है। इन दोनों में से किसी एक को ही आपको करना है, ठीक है। और उसे ओ एम आर सीट आपको बोर्ड के एग्जाम मिलेगा, ओ एम आर सीट पर ही भरना है। फिर इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, आपके द्वारा आलेखन कला प्राविधिक कला में से जिस भाग का चयन किया गया हो उसे ओ एम आर सीट पर अवश्य अंकित करें, यानी कि आपको लिखना पड़ेगा कि आपका आलेखन कला है या प्राविधिक कला, इस प्रकार ओ एम आर सीट पर लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको यहाँ पे इसका संपूर्ण हल बताते हैं।
देखिए आपका आलेखन कला में क्या है फ्रेंड्स कि इसमें निर्देश क्या है कि निम्नलिखित प्रत्येक बहुविकल्पी प्रश्न के चार विकल्पों में से एक सही उत्तर चुनिए। देखिए आपका पहला प्रश्न है, यहाँ पे ध्यान दीजिए कि वर्ण का अर्थ क्या है। ये आलेखन कला है फ्रेंड्स, इसमें से वर्ण का अर्थ क्या होता है फ्रेंड्स, तो रंग होता है। क्या होता है? रंग। तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले प्रश्नों को देखते हैं। आपका अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स कि ओष्टवाल संबंधित है। तो फ्रेंड्स देखिए ओष्टवाल जो है आपका रंगों से संबंधित, इसका डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आपका तीसरा नंबर का जो सवाल आने वाला है, इसमें क्या है कि लाल और हरा रंग है। तो फ्रेंड्स आपको बताना है लाल और हरा रंग क्या है, तो ऑप्शन है जिसमें से आपका लाल और हरा एक विरोधी रंग है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स आपका चौथा नंबर का सवाल है कि भारत का राष्ट्रीय ध्वज होता है। तो फ्रेंड्स भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज होता है उसे क्या कहते हैं, बहुवर्णीय कहते हैं, ठीक है। क्या कहेंगे उसे, बहुवर्णीय कहते हैं। तो भारत का राष्ट्रीय ध्वज क्या हुआ, बहुवर्णीय, ठीक है। फ्रेंड्स इन प्रश्नों को आप जरूर पढ़ के जाइएगा और इसे एक जगह लिख के इसका रिवीजन बार बार कर लीजिएगा फ्रेंड्स, क्योंकि यही प्रश्न आपके 2024 के बोर्ड के एग्जाम में 100% आने वाला है, ठीक है। देखिए पांच वाला सवाल क्या है आपका कि एक चित्र के लिए सबसे महत्वपूर्ण घटक है, तो क्या होता है, इसका चार ऑप्शन है जिसमें से सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, संयोजन। आपका छठवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि इनमें से कौन शीत रंग होता है। तो शीत रंग मतलब जो ठंडा रंग होता है फ्रेंड्स, तो आपको पता होगा कि जो हरा रंग होता है वो ठंडा रंग के अंतर्गत आता है, तो इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फिर इसके अलावा फ्रेंड्स आपसे हमेशा पूछता रहता है कि लाल गर्म रंग कौन सा है, तो गर्म रंग के अंतर्गत लाल रंग आता है, इसे याद रखिएगा। आपका सातवां नंबर का सवाल है कि मुख्य रंग कितने होते हैं, तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि मुख्य रंगों की संख्या आपका कितना होता है, तीन होता है। कितने होते हैं फ्रेंड्स, मुख्य रंगों की संख्या तीन होती है। आपके सामने अगला नंबर आठवां नंबर का सवाल फ्रेंड्स है कि तटस्थ रंग कौन सा है। तो फ्रेंड्स देखिए तटस्थ रंगों में याद रखिएगा कि काला और जो सफ़ेद होता है तटस्थ रंग में आते हैं, तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नौवां नंबर का सवाल फ्रेंड्स देखिए आपका जो आने वाला है कि निम्नलिखित में से कौन लयात्मक रेखा है। लयात्मक मतलब होता है फ्रेंड्स एक सीधी रेखा कौन सा है, तो उसे कहते हैं सरल रेखा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। दसवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है। तो फ्रेंड्स देखिए आपकी बोर्ड की एग्जाम में यह सवाल आ चुका है, जितने भी सवाल आपको बता रहे हैं फ्रेंड्स ये आपके 2023 के बोर्ड के एग्जाम में आ चुका है और 2024 के बोर्ड के एग्जाम में यही सब प्रश्न आने वाले हैं। तो इन प्रश्नों को आप जरूर एक दो बार पढ़ के जाइएगा। देखिए क्या है, कौन से रंगों का माध्यम पारदर्शी होता है, तो ये होता है तैल रंग का। इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ग्यारहवां नंबर का है कि सफ़ेद का विरोधी रंग कौन सा होता है। तो देखिए फ्रेंड्स विरोधी रंग कौन सा होता है सफ़ेद का, तो सफ़ेद का विरोधी रंग काला होता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है।
आपका बारहवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि पीले रंग में यदि आप लाल रंग मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है? तो फ्रेंड्स पीले रंग में यदि लाल रंग मिला मिलाते हैं तो कौन सा रंग बनता है? नारंगी रंग बनता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तेरहवां नंबर का सवाल है कि इंद्रधनुष में कितने रंग होते हैं? तो फ्रेंड्स देखिए आपको इंद्रधनुष भी पढ़ा चुके हैं कई बार। तो इंद्रधनुष में टोटल कितने रंग होते हैं? सात रंग होते हैं, ठीक है। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चौदह नंबर का सवाल देखिए फ्रेंड्स कि कौन सी पेंसिल से बनाई गई रेखा अधिक काली होती है? तो फ्रेंड्स देखिए आप इसको याद कैसे रखेंगे? बी, बी मतलब होता है ब्लैक, जिसमें बी रहेगा वो ब्लैक और संख्या भी जिसका अधिक रहेगा उससे आपको क्या होता है, सबसे अधिक काली रेखा बनती है। तो इसमें देखिए टू भी दिया है, चार भी दिया है, संख्या चार की ज़्यादा है, तो इसमें क्या होगा, इसी के द्वारा सबसे अधिक काला रंग बनेगा, ठीक है। आपके सामने पंद्रहवां नंबर का सवाल है कि बनावट की दृष्टि से आलेखन कितने प्रकार के होते हैं? तो फ्रेंड्स आप डायरेक्ट इसे याद रखिए कि बनावट की दृष्टि से जो आलेखन होते हैं चार प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के? चार प्रकार के। आपके सामने सोलहवां नंबर का है किनारी डिजाइन का प्रयोग किया जाता है। तो फ्रेंड्स जो किनारी डिजाइन का प्रयोग आप लोग करते हैं, फर्श का केंद्र बनाना है तो वहाँ पे आप क्या करते हैं, किनारी डिजाइन का प्रयोग करते हैं, ठीक है। अगला नंबर सत्रहवां नंबर का फ्रेंड्स सवाल है आपका कि बारीक रेखा बनाने के लिए कौन से नंबर के ब्रश का प्रयोग करते हैं? देखिए फ्रेंड्स इसमें संख्या जो सबसे कम होगा उस नंबर का यदि ब्रश आप प्रयोग करते हैं तो उससे बारीक रेखा बनाते हैं। तो इसमें सबसे कम संख्या एक दो तीन चार दस में सबसे कम छोटा संख्या कौन, एक है। तो ये ब्रश की संख्या क्या होगा, इससे आप बारीक रेखा खींच सकते हैं, ठीक है। तो इसका सही जवाब ए वाला हो जाएगा। चलिए अगले नंबर का सवाल को देखते हैं। अठारहवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, हरा रंग नेत्रों पर क्या प्रभाव डालता है? तो देखिए फ्रेंड्स आपको बताएं कि हरा रंग होता है ठंडा होता है, तो आपकी आँख पर कैसा प्रभाव डालेगा, ठंडा प्रभाव डालता है। तो बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। उन्नीस नंबर का है कि चित्र में गहरा रंग विशेषकर क्या दर्शाने के लिए होता है? तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि जो चित्र होता है उसमें गहरा रंग जो होता है आपको अंधेरा दर्शाने के लिए होता है। तो इसका सही जवाब होता है सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बीसवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स, एकांकी रंग संगति में कितने रंग का प्रयोग होता है? तो एकांकी संगति में आपका एक रंग होता है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए याद क्या रखेंगे, यहाँ पे एकांकी दिया है ना, एकांकी मतलब क्या होता है एक। इस तरह भी आप ट्रिक लगा के इसको याद रख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपको अब अगला है प्राविधिक कला। तो आलेखन कला के 20 क्वेश्चन थे, चाहे आपको आलेखन कला आ रहा है तो आलेखन कला कीजिए, या इसके अलावा प्राविधिक कला आ रहा है तो प्राविधिक, इन दोनों में से किसी एक को ही करना है। अब चलिए फ्रेंड्स अब प्राविधिक कला के भी क्वेश्चन को देख लेते हैं कि कैसा प्रश्न आने वाला है। देखिए आपका पहला सवाल है कि साधारण मापनी में कितने प्रकार के माप दिखाए जा सकते हैं, तो वो होता है दो प्रकार के, इसका सही जवाब ये हो जाएगा। दूसरा वाला फ्रेंड्स आपका है कि एक आकृति के बराबर दूसरी आकृति बनाने का अर्थ है दूसरी आकृति का क्षेत्रफल में समान बनाना चाहिए, यानी पहली आकृति और दूसरी आकृति क्या होता है एक दूसरे का समान बनाना चाहिए, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। तीसरा वाला है फ्रेंड्स कि स्पर्श रेखा दीर्घवृत्त में किसे स्पर्श करती है, तो फ्रेंड्स देखिए दीर्घवृत्त में किसे स्पर्श करती है, तो वक्र जो होता है उसे स्पर्श करती है। देखिए इसका मतलब दीर्घवृत्त इस तरह बनाएंगे, दीर्घवृत्त में स्पर्श रेखा कहीं पे भी खींचेंगे, यहाँ पे खींचे या यहाँ पे ऐसे खींच लेंगे, ये इसके वक्र को ही स्पर्श करता है, इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चौथा नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से किस ठोस में आयताकार फलक होता है, तो फ्रेंड्स देखिए इसमें जब ऑप्शन पढ़ेंगे तो आयताकार फलक आपका घन में होता है। देखिए ये घन होता है तो घन में जो होता है आपका आयताकार फलक होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। देखिए पांचवा नंबर का फ्रेंड्स आपका सवाल है कि एक वर्गाकार प्रिज्म में कितने आयताकार फलक होते हैं, तो फ्रेंड्स कितने आयताकार फलक होते हैं, चार। तो एक वर्गाकार जो प्रिज्म होता है उसमें कितने आयताकार फलक होंगे फ्रेंड्स, चार आयताकार फलक होते हैं। चलिए अगले नंबर के सवालों को देखते हैं। देखिए छठवां नंबर का सवाल है कि संपूरक कोण होता है, तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा संपूरक कोण मतलब दो कोणों का योग जब 180 अंश होता है तो उसे संपूरक कोण कहते हैं, तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, 180 अंश। अगला है वर्ग का प्रत्येक कोण कितने अंश का होता है, तो फ्रेंड्स आपको पता है वर्ग का प्रत्येक कोण 90 अंश का होता है, इसका सही जवाब ए वाला हो जाएगा। आठवां है एक मीटर में कितना सेंटीमीटर होता है, तो फ्रेंड्स आपको पता है कि एक मीटर में आपको 100 सेंटीमीटर होता है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अगला फ्रेंड्स है वृत्त का आकार कैसा होता है, तो देखिए फ्रेंड्स ये क्या होता है आपका एक वृत्त होता है, ठीक है, जबकि ये एक वर्ग है और ये क्या है एक त्रिभुज है। आपका अगला नंबर का सवाल दसवां नंबर का है कि एक समचतुर्भुज में कितनी भुजाएं होती है, तो फ्रेंड्स एक समचतुर्भुज, देखिए चतुर्भुज है ना, चतुर्भुज से मतलब होती है कि चार भुजाएं, तो इसमें कितनी भुजाएं होंगी, चार भुजाएं। ग्यारहवां नंबर का है कि घन का प्रत्येक फलक किस आकार का होता है, तो देखिए फ्रेंड्स घन का जो प्रत्येक फलक होता है एक वर्ग वर्ग के आकार का होता है, इसका सही जवाब बी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बारहवां नंबर का है कि एक घन में कितने फलक होते हैं, तो फ्रेंड्स एक घन जो होता है उसमें टोटल छः फलक होते हैं, तो इसका सही जवाब सी वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। तेरहवां नंबर का सवाल देखिए फ्रेंड्स, एक साधारण पैमाने पर अधिकांश कितने प्रकार की माप अंकित कर सकते हैं, तो कितने कर सकते हैं, दो कर सकते हैं ना, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा।
आपका चौदह नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि दो वृत्तों के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए कौन सी त्रिभुज का उपयोग किया जाता है? तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आप दो वृत्त के क्षेत्रफल के अंतर के बराबर एक वृत्त बनाने के लिए कौन सा त्रिभुज का उपयोग करेंगे? तो वो होता है समबाहु त्रिभुज। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। पंद्रह पंद्रहवा नंबर का सवाल को देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अधिक कोण है? तो फ्रेंड्स देखिए अधिक कोण का मतलब होता है नब्बे अंश से बड़ा एक सौ अस्सी अंश से कम, इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब सोलहवां नंबर का सवाल को देखिए फ्रेंड्स, 180 अंश के कोण को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स 180 अंश के कोण क्या बनता है? देखिए इस तरह बनता है, एक रेखा पे बनता है, यहाँ पे बनता है, आपको पता होगा कितने अंश का कोण बनता है, 180 अंश का कोण बनता है। तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स सत्रहवां नंबर का सवाल आपका है कि एक डेसीमीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं? तो फ्रेंड्स आप याद रखिएगा कि एक डेसीमीटर में 10 सेंटीमीटर होते हैं। इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट होगा। अठारहवां नंबर का सवाल है कि एक आयताकार कमरे में कितने ऊर्ध्वाधर फलक होते हैं? तो फ्रेंड्स जो एक आयताकार कमरा होता है उसमें चार ऊर्ध्वाधर फलक होते हैं। जैसे आपका रूम होगा उसमें देख लीजिएगा ऊर्ध्वाधर कितने फलक होते हैं, मतलब खड़ा वाला इस तरह जो होगा दीवार जो होता है कितने होते हैं, तो चार होते हैं फ्रेंड्स, ठीक है। उन्नीस नंबर का है, यदि बेलन का एक सिरा वृत्ताकार है तो दूसरा सिरा होगा। तो फ्रेंड्स यदि बेलन का एक सिरा वृत्ताकार है तो दूसरा सिरा भी क्या होता है, वृत्त के आकार को होता है। तो इसका सही जवाब डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। बीसवां नंबर का सवाल है फ्रेंड्स कि निम्नलिखित में से कौन सा आकार त्रिभुज आकार होता है? तो देखिए फ्रेंड्स ये त्रिभुज के आकार का ए वाला ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा कि त्रिभुज के आकार का कौन होता है, तो ये आपका त्रिभुज है, तो इसका सही जवाब ए वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपका खंड ख स्टार्ट होता है, इसमें देखिए इसके निर्देश को पहले पढ़ लीजिएगा। देखिए खंड ख के प्राकृतिक दृश्य चित्र अथवा आलेखन अथवा प्राविधिक कला में से केवल एक का ही चित्र बनाना है। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको तीन दिया, एक प्राकृतिक दृश्य देगा, एक आलेखन दिया है, एक प्राविधि, इन तीनों में से किसी एक को ही बनाना है फ्रेंड्स। तो ध्यान दीजिएगा आपको जो पहला खंड था उसमें से एक भाग को करना है और खंड ख से भी सिर्फ एक भाग को। इस प्रकार से आपको टोटल कितने हुए, दो प्रश्न अभी तक हल करना है। देखिए प्राकृतिक दृश्य को पढ़िए, यदि प्राकृतिक दृश्य आ रहा है तो इसको हल कीजिएगा, नहीं तो अगले प्रश्न को हल कीजिएगा। चलिए इसको पढ़ के बताते हैं कि प्राकृतिक दृश्य में क्या करना है। देखिए इक्कीस का है, इसमें भी दो प्रश्न है, इसमें से दोनों में से किसी एक को भी क्या बताएँ, प्राकृतिक दृश्य आलेखन। देखिए प्राकृतिक दृश्य आलेखन, तो इन दोनों में से कोई एक, इसके अलावा अभी आपका आएगा प्राविधिक, इन तीनों में से कोई एक ही करना है। अब देखिए क्या है, अपनी ड्राइंग शीट पर 20 सेंटीमीटर गुणे 25 सेंटीमीटर का एक आयत बनाइए, जिसमें निम्नलिखित में से कोई एक दृश्य चित्र बनाइए, आकृति के साथ बनाइए तथा इसे जल रंग हो या पेस्टल रंगों से पूर्ण कीजिए। देखिए आपको यहाँ पे अ ब स दिया है, इसमें से किसी एक को ही आपको बनाना है, ठीक है। चाहे आप अ वाला बनाइए, चाहे ब बनाइए, चाहे स। देखिए यहाँ पे खेत में कार्य करती हुई दो स्त्री बना दीजिए आप, या मंदिर का परिसर बनाइए, सूर्योदय के समय का ग्रामीण दृश्य, इन तीनों में से कोई एक ही बनाना। देखिए यहाँ पे लिखा ना, एक दृश्य चित्र मानव आकृति के साथ बनाइए, तो इसमें आपको इन तीनों में से कोई एक ही बनाना है। इसके अलावा देखिए फ्रेंड्स, आपको विशेष ध्यान क्या देना है। देखिए यदि आप सही रेखांकन एवं परिप्रेक्ष्य करते हैं तो आपको दस नंबर इसमें मिलेगा। सही उपयुक्त संयोजन करेंगे तो उसके लिए पाँच नंबर, सौम्य एवं उपयुक्त रंगों का प्रयोग करेंगे तो दस नंबर, सामान्य प्रभाव एवं आकर्षण बनाएंगे तो पाँच नंबर। इस प्रकार से आप जोड़ लीजिए कितने नंबर हो रहे हैं, तो दस, दस, बीस, दस, तीस। ये जो है प्रश्न आपका तीस नंबर का रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए ये प्रश्न यदि आपको नहीं आ रहा है तो आप आलेखन वाला देखिए। आलेखन वाला में क्या है कि ख है कि बारह सेंटीमीटर भुजा के वर्ग में एक सुंदर आलेखन की रचना करना है, जिसमें आपको कमल, पुष्प, पत्तियों की कली, मछली किन्हीं तीन सुसंगत जल रंगों का प्रयोग करके उसे पूर्ण कीजिए। आपको सिर्फ केवल तीन रंगों का ही प्रयोग करना है। आलेखन करते समय निम्नलिखित बिंदुओं पर विशेष ध्यान देना है। देखिए आपका अ है कि इकाई की मौलिकता को ध्यान देखते हैं तो उस पर दस नंबर मिलेगा। लयात्मक रेखांकन करेंगे तो पाँच नंबर, रंगों का चयन में आकर्षण बनाते हैं तो दस नंबर, सामान्य प्रभाव यदि रहता है तो पाँच नंबर। इस प्रकार से तीस नंबर के ये भी हुआ। तो आपको चाहे ऊपर वाला क्वेश्चन कीजिए या ये वाला। इसके अलावा ये दोनों भी आपको नहीं आता है तो आप प्राविधिक कला को देख सकते हैं। देखिए प्राविधिक कला में कैसा क्वेश्चन पूछेगा, इसमें पहले निर्देश पढ़िए। निम्नलिखित इसमें पांच प्रश्न दिए, पांच प्रश्न में से केवल तीन प्रश्न ही करना है। सभी प्रश्न के अंक उसके सामने दिया गया है। रचना में निर्दिष्ट रेखाएं, रचनात्मक रेखाएं, अभिष्ट रेखाएं स्पष्ट होना चाहिए। पूरा रफ कार्य श्वेत फुल स्केप पेपर पर करें और इसे भी अपने उत्तर पत्र के साथ संलग्न करें। अब देखिए यहाँ पे टोटल आपको कितने प्रश्न दिए, एक दो तीन चार पाँच। इन पांचों में से फ्रेंड्स आपको सिर्फ केवल तीन ही करना है। देखिए आ क्या है, एक त्रिभुज बनाइए जिसमें क्षेत्रफल पाँच वर्ग सेंटीमीटर हो और शीर्ष कोण कितना होना चाहिए, पचास अंश। यदि आप बनाते हैं तो दस नंबर का मिलेगा। दूसरा है कि एक समांतर चतुर्भुज के कोण को शीर्ष से रेखाएं खींचकर तीन समान भागों में बांटिए, यह भी दस नंबर का प्रश्न है। इसके अलावा देखिए स है कि दो समान वृत्तों क एवं ख की तिर्यक स्पर्श रेखा खींचिए जिनकी त्रिज्याएं तीन सेंटीमीटर के बराबर हो, उनके केंद्रों के बीच की दूरी सात सेंटीमीटर दस नंबर का है। अगला है कि दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर से एक मीटर की दूरी प्रदर्शित करने वाली एक मापनी की रचना कीजिए जिसमें से मीटर और डेसीमीटर पढ़े जा सके। मापनी का एक रूप निरूपक भिन्न ज्ञात कीजिए। मापनी पर तीन मीटर सात डेसीमीटर दूरी का प्रदर्शित कीजिए, दस नंबर का। अगला है कि एक वर्ग का समपार्श्व का समीप सममिति चित्र बनाइए जिसके आधार क्षैतिज समतल पर खड़ा है। इसके आधार की एक भुजा तीन सेंटीमीटर तथा अक्ष के पाँच दशमलव पाँच, ये दस नंबर का। इस प्रकार पांचों में से आपको तीन ही करना है। तो देखिए तीन प्रश्न में से सिर्फ केवल व केवल आपको एक करना है, ठीक है। आपको प्राविधि हो गया, आलेखन हो गया, प्राकृतिक दृश्य हो गया, इन तीनों में से कोई एक ही करना है। समझ में आ गया?
चलिए अब अगले प्रश्न को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपका खंड ग आता है जिसमें से स्मृति चित्र है, ये भी आपको खंड करना है। देखिए बाईसवां नंबर का है, इस प्रश्न के दो भाग हैं, खंड क खंड ख, दोनों ही भागों के चित्र बनाना है। यानी कि देखिए खंड क को भी बनाना है, खंड ख को ही बनाना है। अब देखिए पहले खंड क को देखते हैं और टोटल देखिए कितने नंबर का है, बीस नंबर का है। क वाला देखिए फ्रेंड्स, क क्या रहा है, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल से बनाना है। चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से कम आपको नहीं लेना है, पंद्रह सेंटीमीटर से अधिक ले सकते हैं लेकिन कम नहीं लेना है। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, निर्देश में एक ही करना है, क्या है, खुली किताब बनाना है, लालटेन, बाल्टी और मग या छाता। देखिए इन चारों में से किसी एक को ही बनाइए। आपको खुली किताब बनाना है तो इसको बना लीजिए, लालटेन बना लीजिए, बाल्टी और मग, छत, इन चारों में से किसी एक का ही जवाब देना है, ठीक है, जो कि दस नंबर का रहेगा। अब देखिए इसको बनाते समय आपको ध्यान क्या देना है कि चित्र बनाने में निम्नलिखित बिंदुओं पर ध्यान देना का कि रेखा स्पष्ट होना चाहिए, आकृति के अनुरूप होना चाहिए। इस प्रकार दस नंबर का हो जाएगा। अब देखिए आपका अगला भाग आ जाता है ख, निम्नलिखित में से किसी एक का स्मृति चित्र पेंसिल से बनाइए। चित्र की माप पंद्रह सेंटीमीटर से कम नहीं होना चाहिए। आपको इसमें से चार दी अ ब स दी इन चारों में से किसी एक का ही चित्र बनाना है। और देखिए अमरूद या पत्ती, अमरूद पत्तियों सहित दो टमाटर, लौकी, गाजर पत्तियों सहित, इन चारों में से जो बनाने आता है वो बनाइएगा। इसमें भी आपका रेखा सष्टो आकृति की अनुरूपता को ध्यान देना है। इस प्रकार से चार छः दस नंबर का। देखिए फ्रेंड्स, आपको टोटल इतने प्रश्नों में से आपको जो खंड क दिया, खंड क में आपको दो भाग दिया था, एक आलेखन दिया था, एक प्राविधि दिया था। तो इन तीनों में से, इन दोनों में से आपको सिर्फ एक ही करना जो बीस नंबर का था। अब देखिए ख वाला जो है इसमें तीन भाग था, तीन भाग में से सिर्फ केवल व केवल एक भाग करना था। इस प्रकार से आपको टोटल दो प्रश्न हुए। ग वाला देखिए, ग वाला में आपको दो भाग दिया है, दोनों भाग में से आपको एक एक करना था, इस प्रकार से दो। तो देखिए आपको टोटल प्रश्न कितने हुए, एक इधर से हुआ, एक इधर से और दो, तो कितना हो गए टोटल चार प्रश्न हो गए। तो इस प्रकार से बीस, बीस बहुविकल्पी हुआ, बीस एक इक्कीस, इक्कीस दो तेईस, इस प्रकार से तेईस प्रश्न आपको करना था, ठीक है। तो टोटल आपको जितने भी प्रश्न लिखा था कुल प्रश्न नहीं करना था, इसीलिए आपको स्टार्टिंग में ही बोले हैं फ्रेंड्स कि चित्रकला का जब भी पेपर मिले आपको तो उस प्रश्न पत्र को आप ध्यानपूर्वक उसके निर्देश को जरूर पढ़ा कीजिए, उस निर्देश में क्या दिया है, कितने प्रश्न आपको करना है, कौन सा प्रश्न छोड़ना है, ठीक है। तो आपको फ्रेंड्स ये पूरा चित्रकला का पेपर स्पष्ट रूप से समझ में आ गया होगा, ठीक है। फ्रेंड्स अभी भी किसी प्रकार का आपको आपके मन में डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।